कि सक्ट्यमिव जयते में घरेलू हिंसा का एपिशोड देखनी के बाद और बाखी जो महिलाय ठी जो गरेलू हिंसा से पिड़ित थी उनको सुनने के बाद एक जेटली मुझे मैं भी वैसे हिंसा से मतला पिड़ित होती आ रही थी 10 12 12-13 साल से मैं सहती आरही थी राजा इतना सहती थी मतलब मैं अपने घर के अंदर जो होता है ता मार की दिशा ही लेकिन मैं आगे झो अपने दर्वाजा से बहर जांकि जो आखे जो लेडी मिल उसको मैं कभी नी बता थी देयॉ।eg sometimes मैंने एपिसोड देखा और सुना उसके बाद मुझे मितलब ऐसा लगा कि यह चीज तो मैं अपने आपके उपर बहुत अपने आपके उपर में खुद हिंसा कर रहे हूं कि मैं उसको दबा कर बैठी हुई हूई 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 आगे बड़ी लड़ने के बाद आज मुझे मतला फाइनली मैं उस चीज से मुप्त हूई मेरे अंदर यह बतला हूई है कि अगर मेरा बेस चले तो मैं हर एक घर में से जहां यह सब होता है उनको भाहर निकालू हमारे यहां तो काफी फर्क पड़ा है क्योंकि जो औरते पहले सहती थी थी ना वो सहती नहीं है और उसका डटके मुकाबला करती है मैं किसी का वाइलेंस नहीं सहूँगी और ना ही किसी पर हो रहा है तो मैं उसको देख के चुप रहूंगी सब्सक्राइब को देखने के बाद यह हिम्मत आ गई कि मैं अब मैं भी नहीं सहूँगी और मेरे सामने कोई सहरा है तो उसको भी साय नहीं नहीं दोंगे